हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल हिंदी कानूनी जानकारी में। आज हम बात करेंगे CrpC की धारा 119 के बारे में। यदि आप CrpC से रिलेटेड पिछली धाराओं का अध्ययन करना चाहते हैं तो आप यहां पर क्लिक करें। आई बटन पर क्लिक करेंगे तो यहां से आपको CrpC के पिछले वीडियो मिल जाएंगे। हम बात करते हैं CrpC की धारा 119 के बारे में। ये कहती है जिस अवधि के लिए प्रतिभूति की अपेक्षा की गई है उसका आरंभ, यानी कि किसी व्यक्ति से प्रतिभूति को की अपेक्षित है, यानी कि प्रतिभूति की अपेक्षा की गई है और ऐसा व्यक्ति शांति भंग कर सकता है, इसलिए उसके उससे जो है प्रतिभूति की मांग की गई है। तो प्रतिभूति की मांग की गई है, जमानतदार की मांग की गई है, जमानत की मांग की गई है, सिक्योरिटी की मांग की गई है, गारंटी की मांग की गई है। तब ऐसे समय में उस व्यक्ति द्वारा जब जमानत दी जा रही है या नहीं दी जा रही है तब क्या स्थिति होगी और उसका आरंभ कब होगा जब उससे सिक्योरिटी की मांग की गई है, उसका आरंभ कब होगा। तो यहां पर पॉइंट नंबर एक और पॉइंट नंबर दो दिए गए हैं। यानी कि यदि व्यक्ति बंद है, यानी कि जेल में बंद है, उसको कारावास की सजा दी गई है, तब उस सिक्योरिटी की जो मांग की गई है उसका आरंभ कब होगा। और जब वह व्यक्ति बंद नहीं है और वह उन्मुक्त व्यक्ति है तो ऐसे समय में सिक्योरिटी जो मांग की गई है उसका आरंभ कब होगा। यानी कि किसी Magistrate के द्वारा छः महीने के लिए सिक्योरिटी मांगी गई है कि भैया आप छः महीने तक परिशांति बना के रखोगे, प्र-, प्रशांति को विक्षुब्ध नहीं होने दोगे, शांति बनी रहे, सदाचार बना रहे, आप सदाचारी रहोगे। इसके लिए छः महीने तक का बॉन्ड उससे भरवाया जाता है। तो वो छः महीने का जो बॉन्ड भरवाया गया है उसका आरंभ कब होगा, यहां पर CrpC की धारा 119 में यह बताया गया। क्या लिखा हुआ है इसके बारे में हम पढ़ते हैं। पॉइंट नंबर एक, यदि कोई व्यक्ति जिसके बारे में प्रतिभूति की अपेक्षा करने वाला आदेश धारा 106 या धारा 117 के अधीन दिया गया है, या तो धारा 106 के अधीन आदेश हो या धारा 117 के अधीन आदेश हो, और उससे कौ-, कौन सा वाला आदेश दिया गया है, प्रतिभूति की मांग की गई है कि भैया सदाचार बना के रखोगे, शांतिपूर्ण तरीके से रहोगे, शांति को भंग नहीं होने दोगे और इसकी अवधि कम से कम छह महीने तक तो ऐसा आप नहीं होने दोगे। तो अब ऐसे समय में यदि 106 या 117 के अधीन आदेश दिया गया है तो ऐसा आदेश दिए जाने के समय यदि व्यक्ति कारावास के लिए दंडादिष्ट है, यानी कि उसको कारावास का दंड दिया जा रहा है, या वह कारावास का दंड भुगत रहा है, यानी कि या दंडादेश भुगत रहा है, तो वह अवधि जिसके लिए ऐसी प्रतिभूति की अपेक्षा की गई है ऐसे दंडादेश के अवसान होने पर प्रारंभ होगी। यानी कि ऐसा दंडादेश जो दिया गया है या जो वो दंड भुगत रहा है वह दंड जो है अवसान हो जाएगा, यानी कि वह दंड उसका समाप्त हो जाएगा, यानी कि वह दंड भुगत चुका होगा, उसके बाद यह अवधि चालू होगी। कौन सी वाली? जो प्रतिभूति की मांग की गई है कि भैया आप शांति बना के रखोगे, सदाचारी रहोगे। ये अवधि कब चालू होगी? मान लो न्यायालय ने छह महीने की अवधि के लिए ऐसा आदेश दिया है, या आठ महीने की अवधि के लिए ऐसा आदेश दिया है, या एक साल की अवधि के लिए ऐसा आदेश दिया है, तो ये अवधि कब चालू होगी? यह अवधि तब चालू होगी जब आदमी दंडादेश भुगत चुका होगा, तब यह अवधि चालू होगी कि अब यह अवधि चालू होती है कि अब आप शांति बना के रखोगे, कोई किसी प्रकार का कोई अपराध नहीं करोगे या आप सदाचारी बने रहोगे। ये आदेश जो दिया गया था दंडादेश की अवधि के समाप्त होने पर प्रारंभ होगा। क्या अब आप शांति बना के रखोगे एक साल तक या छह महीने तक, जो भी आदेश है। अब पॉइंट नंबर दो में बताया गया कि अन्य मामलों में, यानी कि जहां पर कारावास की अवधि नहीं है, दंडादेश नहीं दिया गया है ऐसा, तब ऐसे मामलों में जो अन्य मामले हैं, तो अन्य दशाओं में ऐसी अवधि ऐसा आदेश की तारीख से प्रारंभ होगी। कैसे आदेश की तारीख से आरंभ होगी? जब तक कि Magistrate पर्याप्त कारण से कोई वाद की तारीख नियत न करे। अब यदि पॉइंट नंबर दो को देखें तो आपकी समझ में बिल्कुल नहीं आया है। क्यों? क्योंकि जिस प्रकार की लैंग्वेज लिखी गई है उस लैंग्वेज से तो कुछ समझ में आता भी नहीं है। क्यों? क्योंकि हिंदी लैंग्वेज जो कानूनी लैंग्वेज है वो थोड़ी सी टिपिकल होती है। तो पॉइंट नंबर दो को हम अच्छे से समझ लेते हैं कि इनका कहना क्या है कि अन्य मामलों में वह आदेश कब चालू होगा। तो यहां पर यह बताया गया कि Magistrate को यह विवेकाधिकार दिया गया है कि पर्याप्त व समुचित कारण होने पर आदेश की तारीख से आगे की कोई तारीख इसलिए नियत कर सकता है कि जिस दिनांक को धारा 106 या धारा 117 के अंतर्गत दी गई प्रतिभूति की कालावधि प्रारंभ होती है, तो क्या है, दाखिल करने के स्थान पर इस उपबंध इस उपबंध का उद्देश्य Magistrate द्वारा पाबंद व्यक्ति का आपको पाबंद व्यक्ति पर आदेश पारित करने के तुरंत बाद प्रतिभूति दाखिल करने के स्थान पर प्रतिभूति दाखिल करने के लिए उचित समय दिया जाना चाहिए। यदि मान लो कि आदेश कर दिया गया कि भैया आप तो जो है प्रतिभूति लेकर के आओ और नहीं तो आपको जेल भेज दिया जाएगा, और प्रतिभूति इस प्रकार की लाओ कि आप शांति बना के रखोगे। अब वो प्रतिभूति नहीं ला पाया बेचारा, तो या प्रतिभूति को लाने में उसको टाइम लग रहा है, तो ऐसे समय में तो न्यायालय उसको जो है उठा करके जेल भेज देगा। तो ऐसे समय में न्यायालय ने जो आदेश किया है कि भैया आप फलानी तारीख को प्रतिभूति लेकर के आओ, फलानी तारीख को जमानतदार लेकर के आओ, और नहीं तो आपको जेल जाना पड़ेगा। और प्रतिभूति इस बात की लेकर के आओ कि आप शांति बना के रखोगे, सदाचारी रहोगे, बॉन्ड भरो इस प्रकार का। तब ऐसे समय में बॉन्ड भरने में जो समय लग रहा है, जो दो चार दिन का समय लग रहा है, आठ दस दिन का समय लग रहा है, या जमानतदारों की व्यवस्था करने में जो समय लग रहा है, उस तारीख से जबकि ये आदेश किया गया है कि फलानी तारीख को आप जमानतदार लेकर के आओ, तो ये तारीख उस समय चालू होगी। मतलब Magistrate ने जो आदेश किया है उस आदेश की अगली तारीख जो भी होगी जिसमें Magistrate ने प्रतिभूति की मांग की गई है, तो उस अगली तारीख से जो है आरंभ माना जाएगा। काय का आरंभ माना जाएगा? प्रतिभूति की जो मांग की गई है, छः महीने तक के लिए शांति बना के रखोगे, आठ महीने के लिए शांति बना के रखोगे, इस प्रकार की जो बात सदाचारी रहने की जो बात बताई गई है, तो उस दिनांक से चालू मानी जाएगी। तो आज की वीडियो में हमने पढ़ा CrpC की धारा 119 के बारे में। यदि आप CrpC से रिलेटेड या आईपीसी से रिलेटेड समस्त धाराओं का अध्ययन करना चाहते हैं, पूरी की पूरी आईपीसी या पूरी की पूरी CrpC पढ़ना चाहते हैं, तो आप यहाँ पर क्लिक करें। आई बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपको पूरी की पूरी CrpC और पूरी की पूरी आईपीसी मिल जाएगी। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो यदि आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें, और यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन प्रेस कर दें ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। ये वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।